हाँ तो यार तो आज की इस वीडियो में लोग बात करने वाले हैं dragon ball super 2 के बारे में। बेसिकली आज की वीडियो में मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ dragon ball super 2 के episode 1 को। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो वैसे आप सभी के काफी कमेंट थे, क्या ड्रैगन बॉल सुपर के बाद ड्रैगन बॉल की कोई सीरीज है, एंड अगर है तो वो हिंदी में कब आएगी। बेसिकली आप लोग पूछ रहे थे dragon ball super 2 कब आएगा। तो गाइस dragon ball super के बाद ड्रैगन बॉल की सीरीज जरूर है, but not in the form of anime, it is in the form of manga. Manga का जिसको मतलब नहीं पता, मांगा का मतलब होता है कॉमिक बुक। इजी वर्ड्स में समझाऊं तो हमारे पास dragon ball super 2 की स्टोरी है, हमारे पास dragon ball super 2 के मांगा पिक्स हैं, एंड जो एनिमे आएगा वो आएगा 2023 में। एंड because हमारे पास dragon ball super 2 की स्टोरी है, आज की वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं dragon ball super 2 episode number 1। Guys सबसे पहले आप सभी को एक शॉर्ट समरी दे देता हूँ जिससे आप सभी लोग को कोई भी कंफ्यूजन ना हो। टूर्नामेंट ऑफ पावर के एंड में क्या हुआ था, सभी यूनिवर्सेस को विश बैक कर दिया गया था, सारे वॉरियर्स पहुंच गए थे उनके परस्पेक्टिव यूनिवर्सेस में, सभी जी वॉरियर्स चले गए थे अर्थ पे, हैप्पी एंडिंग हुई थी and dragon ball super complete हो गया था। अभी dragon ball super complete होने के बाद सबसे पहले आती है dragon ball super movie Broly. आप में से काफी सारे लोगों ने इस मूवी को देखा होगा, बट जिसने नहीं देखा है आप लोग जाके देख सकते हो गोगो एनिमे वेबसाइट पे। हिंदी डब ये मूवी हुई नहीं है, इंग्लिश और जापानीज में ही अवेलेबल है। स्टेप्स भी बता देता यहाँ पर मैं उस मूवी को डाउनलोड करने का, बट कॉपीराइट आ जाएगा। अभी क्या dragon ball super 2 की कहानी स्टार्ट होती है, काफी टाइम बीत चुका है टूर्नामेंट ऑफ पावर को कंप्लीट हुए। गोकू इंस्टेंट टेलीपोर्टेशन यूज करके आता है कैप्सूल कॉर्पोरेशन पे वेजिटा के पास। वेजिटा पूछता है कहाँ था बे? गोकू रिप्लाई करता है डीबीएस ब्रोली की एंडिंग। यार मैं ब्रोली के पास गया था उसको हॉय पॉय कैप्सूल्स देने के लिए जिसमें खाना है एंड बेसिक नीड का सामान है। Then Goku पूछता है अभी हम लोग ट्रेनिंग करेंगे या फिर कुछ और करेंगे? वेजिटा रिप्लाई करता है यहाँ नहीं, नेबर्स कंप्लेन करेंगे, ग्रेविटी रूम में चलते हैं। गोकू एंड वेजिटा की ट्रेनिंग स्टार्ट हो जाती है। ट्रेनिंग के टाइम पे वेजिटा पूछता है तो तेरा और यूआई का क्या हुआ? गोकू बोलता है कुछ नहीं यार, टूर्नामेंट के बाद से यूज ही नहीं कर पा रहा। वेजिटा रिप्लाई करता है अच्छा मतलब खुद से ट्रांसफॉर्म नहीं हो सकता, क्या ही यूजलेस टेक्निक है। गोकू कहता है हाँ शायद, वैसे भी कोई शॉर्टकट है नहीं, बिना ट्रेनिंग के कुछ नहीं होगा। वेजिटा बोलता है हाँ तो फिर कर ट्रेनिंग, स्पेशली because आगे से मुझे तेरे साथ मिलके फाइट नहीं करना। गोकू रिप्लाई करता है अच्छी बात है, वैसे भी मैं अकेला एनिमी से फाइट करना प्रेफर करूंगा। Then Goku and Vegeta को बुल्मा का कॉल आता है। बुल्मा उन दोनों को ग्रेविटी रूम से बाहर आने के लिए बोलती है। बुल्मा बताती है मिस्टर सेटन का अर्जेंट कॉल आया है। Goku and Vegeta gravity room के बाहर आते हैं। गोकू पूछता है क्या बात है बुल्मा? बुल्मा रिप्लाई करती है अच्छे से तो पता नहीं, पर कोई मिस्टीरियस गैंग आई है मिस्टर सेटन के घर पे जो माजिन बू को किडनैप कर रहे हैं। वेजिटा बोलता है माजिन बू की किडनैपिंग मजाक कर रही है क्या, वो क्रीचर बहुत ज्यादा पावरफुल है। गोकू पूछता है कोई न्यू विलन्स है क्या? बुल्मा रिप्लाई करती है पता नहीं। वेजिटा कहता है वैसे कोई एनर्जी सिग्नल्स तो नहीं आ रहे। गोकू बोलता है चल जाके देखते हैं। वेजिटा रिप्लाई करता है क्या बेवकूफी है। गोकू बोलता है चल ना यार। वेजिटा रिप्लाई करता है निकल यहाँ से इंस्टेंट ट्रांसमिशन करके, मैं वहां वैसे भी पांच सेकंड में उड़ के पहुंच जाऊंगा।
Then कहानी जाती है मिस्टर सेटन की तरफ़, जो किसी पे शाउट कर रहे थे, तुम बू के साथ क्या करने वाले हो? अगर तुम उसे लेके गए तो अच्छा नहीं होगा। बू को वापस करो friend nappers I mean kidnappers but वो जो लोग होते हैं वो नहीं रुकते। मिस्टर सेटन बोलते हैं, अब कोई ऑप्शन नहीं बचा, वैसे भी ये सेल्फ डिफेंस के लिए है। वो अपनी गन निकालते हैं एंड एक बंदे पे शॉट कर देते हैं। बट वो अननोन बंदा अपनी गन से बुलेट डिस्ट्रॉय कर देता है। Then उन दोनों को आवाज़ आती है गोकू की। गोकू बोलता है, मिस्टर सेटन, हम लोग यहाँ आ चुके हैं। मिस्टर सेटन गोकू को देख के बहुत खुश हो जाते हैं। गोकू पूछता है, तुम लोग क्या करना चाहते हो और तुम्हें बू क्यों चाहिए? तुम बुरे हो, राइट? बट वो जो अननोन बंदा होता है उसको देख के साफ़ पता चल जाता है कि वो गोकू एंड वेजिटा को जानता है। इवन वो गोकू एंड वेजिटा का मन में नाम भी लेता है। मिस्टर सेटन गोकू से रिक्वेस्ट करते हैं, प्लीज़ बू को बचा लो। गोकू बोलता है हाँ ज़रूर, क्यों नहीं। Then Goku fight start करता है, एक एक करके सभी गार्ड्स को डाउन करने लगता है। वो अननोन बंदा बोलता है, वेल तुमने मेरे लिए कोई और ऑप्शन नहीं छोड़ा। इंस्टेंटली वो बंदा गोकू के पीछे आता है एंड अपनी गन से गोकू को बेहोश कर देता है। Mister Satan and Vegeta completely shocked हो जाते हैं। सडनली वो बंदा वेजिटा के पीछे आता है एंड वेजिटा को भी बेहोश कर देता है। वो बंदा सभी को ऑर्डर देता है, इन दोनों को भी शिप में ले चलो, ये दोनों हमारी मदद करेंगे, मैं इन्हें हेडक्वार्टर्स में सब समझा दूँगा। Then वो ship Goku, Vegeta and Majin Buu को लेके अर्थ से चली जाती है। गोकू बेहोश होता है। सडनली उसको किसी की आवाज़ आती है, ओए गोकू, हे तुझसे बात कर रहा हूँ। गोकू होश में आता है एंड देखता है उसके सामने है जैको। गोकू उठ के बोलता है, अबे यार मैं क्या कर रहा था? जैको रिप्लाई करता है, बच्चे की तरह सो रहा था हमारे स्टन गन की वजह से, पता नहीं वो तुम दोनों को क्यों लेके आया, जबकि माजिन बू तो इनफ था। गोकू पूछता है, लेकिन हम है कहाँ? जैको रिप्लाई करता है, ये हमारा सुपर एलिट ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर है, गैलेक्टिक पेट्रोल। Then वो अननोन बंदा अपने बॉस के साथ वहाँ आता है, गोकू एंड वेजिटा से माफ़ी माँगता है एंड कहता है, लगता नहीं तुम दोनों रीजन सुनने के मूड में हो। गोकू पूछता है, पर तू है कौन? वहाँ का बॉस रिप्लाई करता है, ये हमारा नंबर वन एलीट एजेंट मीरस है, यहाँ 104 हेडक्वार्टर संभालता है। जैको बताता है, इतने तो मैं भी नहीं संभालता। गोकू पूछ लेता है, फिर तू कितने संभालता है जैको? हाँ तीन। वजीटा पूछता है, अगर तू एक एलीट है तो तुझे बू से क्या चाहिए? मीरस एक्सप्लेन करता है, हमारी गलती की वजह से एक क्रिमिनल जेल तोड़ के भाग गया, उसको वापस पकड़ने के लिए हमें एक बंदे की मदद चाहिए। गोकू एंड वेजिटा पूछते हैं, कौन है वो बंदा जिसकी तुझे मदद चाहिए? मीरस एक्सप्लेन करता है, कोई ऐसा जो माजिन बू के अंदर है एंड वो है the great lord of lords. And guys यहाँ पर आके Dragon Ball Super two episode one complete हो जाता है। तो गाइस काफ़ी अमेजिंग चैप्टर था, होपफुली स्टोरी आप सभी को भी काफ़ी पसंद आई होगी। ये बात हम सभी लोग को पता पड़ गई, ये जो अननोन बंदा है उसका नाम है मीरस एंड वो गैलेक्टिक पेट्रोल का नंबर वन एजेंट है। बट गाइस क्या आप सभी ने एक बात नोट करी, Goku and Vegeta gods and angels के साथ ट्रेनिंग करने वाले बंदे, इनके पीछे कोई आता है, इन दोनों को बेहोश करता है एंड इन दोनों को पता भी नहीं चलता। मीन्स हम लोग कह सकते हैं ये जो बंदा मीरस है इसके पीछे कोई ना कोई मिस्ट्री जरूर है, वरना कोई भी normal elite Goku and Vegeta के साथ ऐसा नहीं कर सकता। वेल मेरे काफी सारे सब्सक्राइबर ऐसे हैं जिन्होंने ये कहानी पहले ही देखी है, उनसे मैं एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, आप।
आप लोग आगे की कहानी पहले ही बता के न्यू व्यूअर्स का मजा खराब मत करना। अभी तो जस्ट स्टार्टिंग है, आगे बहुत सारी चीजें आना बाकी है, लाइक ये मीरस एक्चुअली में कौन है, इसकी हिस्ट्री क्या है, एंड जो बंदा जेल तोड़ के भागा है वो कौन है, एंड उसको पकड़ने के लिए लॉर्ड ऑफ लॉर्ड की ही मदद क्यों चाहिए। एपिसोड टू भी जल्दी ही लेके आऊंगा। आज की वीडियो में बस इतना ही था। गाइस आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल करिए सब्सक्राइब। दस वीडियो में till then be good guys.